बहुत गर्म है।
नमस्ते दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Manjari's journal. आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और मैं भी यहाँ बहुत अच्छी हूँ। अभी अभी ट्रिप से आई हूँ जिसका वीडियो यहाँ आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। हाँ, आप लोगों ने मेरे मिनी ब्लॉग्स तो देखे ही होंगे, ऐसी मुझे आशा है, और फुल ब्लॉग आज मैं अपलोड कर रही हूँ। पिछली जो क्लिप्स देखी आपने वो 27 नवंबर की है, जब मैं नागपुर चली गई थी हमारी मेरी बुआ सास के यहाँ, सॉरी। वहाँ से भैया भाभी भी साथ में ट्रिप पे जाने वाले थे, तो उनके लिए हम एक दिन पहले चले गए थे और कुछ शॉपिंग थी जो करना था वो भी कर ली थी। अब ये क्लिप है 28 नवंबर मॉर्निंग की, जब मैं उनके यहाँ पैकिंग कर रही थी मेरे बैग की, जो लास्ट मोमेंट पैकिंग होती है, लगभग सुबह छः बजे, क्योंकि हमें निकलना था पचमढ़ी के लिए। बच्चे सो रहे थे, उनका भी एक प्यारा सा बेटा है पार्थ जिसका नाम है, और वो अविक से डेढ़ साल बड़ा है। और यहाँ अविक मेरा आ, सो रहा था और पार्थ भी सो रहा था, तो मैं फटाफट से बस बैग पैक कर रही थी। और कुछ इस तरह की कुर्ती मैंने डाली हुई थी। मौसम काफ़ी सर्द था तो इसके ऊपर बाद में मैंने जैकेट ले ली थी। कैसा लग रहा था ये मेरा कुर्ती वाला लुक मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, आगे ये ब्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग है तो प्लीज़ पूरा देखिएगा, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा और बहुत सारी नॉलेज मिलेगी। फिर यहाँ सुबह सुबह हम निकल गए थे पचमढ़ी के लिए और वेदर इतना प्यारा हुआ हुआ था, बारिश हो रही थी, ठंड थी, कोहरा भी था जगह जगह हमें मिल रहा था, तो बहुत ही अच्छा लग रहा था सफ़र। खैर हम तो थोड़ी देर बाद सभी लोग सो गए थे, क्योंकि सभी मतलब कि बाकी जो ड्राइविंग कर रहे थे भैया एंड संकेत ये जग रहे थे, बाकी हम सब बच्चे और हम दोनों सो गए थे क्योंकि मौसम काफ़ी सर्द हुआ हुआ था और सुबह जल्दी भी निकले थे इसलिए। सुहाना सा सफ़र करते हुए लगभग दो बजे हम पहुंच गए थे पचमढ़ी और यहाँ हमारा चेक इन टाइम भी इतने ही बजे का था, तो हम लोग खुश थे कि हम टाइम से पहुंच गए, जो टारगेट हमने सेट किया था उस टारगेट पे हम पहुंच गए। और वेदर इतना प्यारा था कि मैं तो बस विंडो ओपन करके वेदर को ही इंजॉय कर रही थी। और और अब ये जो खूबसूरत सा गार्डन और खूबसूरत सी जगह आप मेरे कैमरे से देख पा रहे हैं, सॉरी वीडियो क्लिप के द्वारा देख पा रहे हैं, ये मेरा रिसोर्ट था और कह सकते हैं अस्थायी रूप से ये दो दिन के लिए हमारा निवास स्थान था, जो बहुत ही खूबसूरत था। आगे आप लोगों को इसका पूरा ब्लॉग दिखाती हूँ। तो कुछ इस तरह से इसका एंट्रेंस था। इतनी ग्रीनरी थी, इतना आंखों को सुकून मिल रहा था कि आपको मैं एक्सप्लेन ही नहीं कर सकती हूँ। और ये जो मीठी मीठी धूप आ रही थी, ये बहुत अच्छी लग रही थी। बच्चे तो यहाँ आते से ही खेल में लग गए क्योंकि इनका लॉन इतना अच्छा है। और फिर हम लोग चल दिए आगे पूरा की पूरा रिसोर्ट विज़िट करने के लिए। ये इनका मेन जो लॉबी एरिया कहते हैं वो था, या यहीं इनका रेस्टोरेंट भी है और यहीं इनका रिसेप्शन भी। और कुछ इस तरह से पूरी वॉकिंग करते हुए आगे, और ये जो छोटे छोटे पॉट्स रखे थे मिट्टी के, इसके लुक को बहुत इन्हेंस कर रहे थे। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत पूरा रिसोर्ट उनने डिज़ाइन किया है और ऐसा पूरा आप आसपास पूरा प्राकृतिक रूप से इतना घिर गए थे, इतना अच्छा लग रहा था कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। बच्चे तो बहुत ही इंजॉय कर रहे थे। फिर हम जैसे ही हमारे रूम के पास पहुँचे तो हमारे सामने के ही गार्डन में कुछ इस तरह के स्लाइड और ये सब टॉयज़ रखे हुए थे, तो बच्चे तो अपने काम पे लग गए। बस उन्हें क्या चाहिए कि हमें ये चीज़ें खेलने के लिए मिल जाए और क्या, तो वो उनके काम में लग गए और हम चले गए हमारा रूम देखने के लिए। तो यहाँ अविक को देखिए, उसको ना डर लग रहा था क्योंकि ये जो नॉर्मल उसका स्लाइड है उससे ये थोड़ा सा बड़ा था, तो बार बार वो दो सीढ़ियाँ चढ़ रहा था और दो उतर रहा था। फिर ये कुछ इस तरह से स्टेप्स होके हमारे ये दो कॉटेज रूम थे यहाँ पे, एक भैया भाभी का और एक हमारा। तो ये रूम था, इसका ये सुंदर सा बेड, और एक बार मतलब आप पूरा रूम का वीडियो देखिए कि कितना प्यारा रूम था, एकदम विंटेज वाइब्स थी रूम की और बहुत ही प्यारा लग रहा था। और जो इसका ये मिरर और ड्रेसिंग बोल सकते हैं हम, ड्रेसिंग टेबल, ये तो बाप रे कितना प्यारा है विंटेज। और मुझे ऐसी चीज़ें ना काफ़ी पसंद आती हैं, तो इसलिए मुझे ये रूम, इसका पूरा एम्बिशियस और पूरा जो इसका आ, किया हुआ इंटीरियर था वो काफ़ी पसंद आया। आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यदि आप लोग पचमढ़ी जा रहे हैं तो आप भी अपना ट्रिप गोल्फ व्यू में ट्राई कर सकते हैं, आपका स्टे golf view resort में कर सकते हैं। काफ़ी प्यारा रिसॉर्ट है और अफोर्डेबल भी है, बहुत कॉस्टली नहीं है। तो इस तरह से ये हमारा रूम था, बहुत ही सुंदर सा, और आजू-बाजू दोनों सेम ही रूम थे, एक भैया भाभी का था और एक हमारा। और हमने फिर यहाँ पे बैठ के आराम से अपनी कॉफ़ी पी। सबसे पहले तो वहाँ जाते से वेलकम ड्रिंक भी थी, बट हम लोगों ने ली नहीं थी क्योंकि ठंडी इतनी थी तो ड्रिंक लेने का तो बिल्कुल मन नहीं था। एक गरम गरम हॉट कॉफ़ी मिल जाए बस, और क्या चाहिए। तो भाभी ने फटाफट से सबके लिए कॉफ़ी बनाई और हम सब ने हमारी कॉफ़ी इंजॉय करी।
देन कॉफ़ी के बाद हम चले गए थे लंच करने और ट्रस्ट भी आपका ना पूरा पैसा वसूल हो जाता है यदि किसी रिसोर्ट, रेस्टोरेंट या फाइव स्टार जहाँ पे भी आप रुक रहे हैं उस होटल का, उस रिसोर्ट का यदि खाना टेस्टी है तो आपका पूरा पैसा वसूल है। तो वैसे ही टाइप का इस जगह का खाना बहुत टेस्टी था, स्टाफ बहुत कोऑपरेटिव था। इवनिंग में हम कुछ इस तरह से रेडी हो गए थे। तो ये मेरा जो आउटफिट है, क्योंकि ठंडी थी और मुझे इतना मज़ा आया ना, ठंडी के सारे कपड़े मेरे यूज़ हो गए हैं। महाराष्ट्र में इतनी ठंडी पड़ती नहीं है, मेरी शादी के पहले का भी कुछ वुलन था और अभी भी मैं इटारसी जाती हूँ, मुझे कुछ वुलन पसंद आता है तो ले लेती हूँ। तो बस हमारा सारा वुलन यहाँ यूज़ हो रहा था, मुझे बहुत ही मज़ा आया। तो ये मेरा एक लूज सा काइंड ऑफ इसको बोल सकते हैं वुलन टॉप था, फरफर वाला, जो मुझे बहुत पसंद आया। अभी बस इसको पहनने के बाद मुझे बोल रहा था बार बार मम्मा गोदी ले लो, क्योंकि उसको इतना सॉफ्ट सॉफ्ट लग रहा था। तो हम यहाँ से गए थे झील के पास, पचमढ़ी झील के पास नौका विहार करने। बहुत ही अच्छा एक छोटा सा प्लेस था विजिटिंग का और हमने पचमढ़ी में सिर्फ वही जगह घूमी जो बच्चों के साथ हम घूम सकते थे। हमने ट्रैकिंग वगैरह या फिर धूपगढ़ चढ़ाई या सनसेट ये सब हमने नहीं किया, क्योंकि हम बच्चों के साथ ये सब करना पॉसिबल नहीं था। बच्चे भी थक जाते और हम भी बहुत ज़्यादा उनको ले लेके थक जाते, फिर रिलैक्स नहीं कर पाते और चिड़चिड़ हो जाता और सारा गुस्सा फिर बच्चों पे ही उतरता है। तो इससे वे बेटर है आप बच्चों के साथ वैसी जगहें चुनिए जिसमें वो भी कंफर्टेबल हो और आप भी। और इस ऐसा नौका विहार करने में तो बच्चों को बहुत ही मज़ा आया और साथ में हमें भी बहुत मज़ा आया। सा आसपास ना पूरा ऐसा पानी पानी, इतनी ठंडी ठंडी हवाएं और उसमें नाव, हमने पैडल नाव ली थी जो स्लो स्लो चल रही थी, तो बहुत ही प्यारा लग रहा था। और अविक को पकड़ पकड़ के रखना इतना मतलब पकड़ के रखना पड़ता है ना उसको, क्योंकि वो पानी के लिए बिल्कुल पागल है। उसे बस बार बार एक ही बात बोल रहा था, मैं इसमें हाथ डालूँ, मैं हाथ डालूँ। तो इस तरह से हमारा बहुत ही प्यारा सा एक स्पॉट हो गया और फिर थोड़ी देर बाद हम रिसोर्ट वापस चले गए।
कितना फॉग है यार कितना बढ़िया लग रहा है। तो बढ़िया लग रहा है।
रिसोर्ट जाते वक्त ही ना बीच में एक छोटा सा मार्केट आया था, तो हमने सोचा कि चलो ये मार्केट एक्सप्लोर कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे बच्चों का थोड़ा बहुत वुलन वगैरह देखने लगे। मैंने यहाँ से क्या लिया है ये मैं आपको दिखाऊंगी एक छोटा सा ब्लॉग बनाकर। और भी बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें मैंने वहाँ से बाई की है जो बहुत ही अच्छी हैं, तो मैं आपको अगले ब्लॉग में ज़रूर दिखाऊँगी। फिर हम वापस आए रिसोर्ट। यहाँ पे नाइट हो चुकी थी, रात की लाइटिंग वगैरह ऑन थी जो कि काफ़ी सुंदर थी, लेकिन मेरा कैमरा इतना कैच नहीं कर पाया, तो जस्टिफाई नहीं कर रहा है कि वहाँ का जो वातावरण था वो कितना सुंदर था। फिर उसके बाद हम चले गए थे डिनर करने। तो जो हमारा पैकेज था वहाँ का, उसमें डिनर और ब्रेकफास्ट इंक्लूड था। तो आप डिनर तो बाप रे इतना माउथ वार्मिंग था वहाँ का डिनर कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। आप जब इसके क्लिप देखोगे ना तभी आपके मुंह से पानी आ जाएगा। यमी सा सूप विथ पापड़, देन स्टार्टर में पास्ता और ये समथिंग, इसका नाम कुछ अलग था, ब्रेड पे स्टफिंग करके ये सर्व हुआ था, टोस्ट बना के, बहुत ही यम था। और फिर खाने में भी दो तरह की सब्जी, रोटी और आपको जो भी लेना हो ना, और इतना कॉपरेटिव यहाँ का स्टाफ था कि वो हमें ना रोज़ बच्चों के लिए अलग से फीका या फीकी दाल बना के दे रहा था, जो हमें बहुत अच्छा लगा। और डेजर्ट में हमने ली लास्ट में ब्राउनी और गुलाब जामुन भी थी, तो गुलाब जामुन मैंने नहीं ली थी, मैंने बस ब्राउनी खाई थी। दैट इज़ इट. तो ऐसा रहा था हमारा Panchmari का पहला दिन, काफ़ी सुंदर, काफ़ी कंफर्टेबल और बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा। जो रिसोर्ट है वो तो काफ़ी प्यारा है, आप लोगों को एक बार विज़िट ज़रूर करना चाहिए। चलिए अब अब मैं आपको दिखाऊंगी कल की वीडियो एक नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय एंड बने रहिए मेरे साथ मेरे यूट्यूब चैनल पर। फटाफट से कर दीजिए सब्सक्राइब और take care all of you, bye bye.